हेलो दोस्तों, welcome to main point study. I hope आप सारे के सारे ठीक हो। तो आज हम करने वाले हैं पार्ट एक कक्षा दस की इतिहास का, जिसका नाम है जी यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय। ठीक है, देखो अगर मैं गलत नहीं हूँ ना तो ये चैप्टर आपको आपके स्कूल टीचर ने भी समझाया होगा, आपके ट्यूशन टीचर ने भी समझाया होगा, आपने खुद भी पढ़कर ट्राई किया होगा इस चैप्टर को समझने का, बट आपको बहुत डिफिकल्टी आई होगी। आपको लगेगा यार कितना टफ चैप्टर है, बट बिलीव मी बहुत ही ज़्यादा ईजी चैप्टर है। मैं आपको इतनी आसान लैंग्वेज में समझाऊंगा कि आपको एक ही बार में चैप्टर समझ आ जाएगा। ठीक है जी, चलो बिना टाइम वेस्ट करे अब चैप्टर की शुरुआत कर देते हैं। तो देखो हमारी ना एक प्रथा है, main point study जो हमारा चैनल है उसकी एक प्रथा है कि हम जब भी चैप्टर शुरू करते हैं ना, चैप्टर के नाम से शुरू करते हैं। ठीक है, तो आप ये प्रथा याद रखना क्योंकि आगे भी हम ऐसे करने वाले हैं। तो चैप्टर का नाम है जी यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय। ठीक है, यूरोप क्या है? यूरोप आपको पता होगा एक महाद्वीप है। ठीक है, यूरोप एक महाद्वीप है जिसके अंदर बहुत सारे देश हैं। जैसे आप सुनते हो ना, France, Germany, Italy, Australia, Denmark, है ना, स्वीडन, है ना, और भी बहुत सारे, ग्रीक, ये सारे के सारे देश जो होते हैं वो यूरोप में आते हैं। ठीक है, ब्रिटेन। ओके, क्लियर हो गई ये बात। चलो, तो चैप्टर का नाम है यूरोप में राष्ट्रवाद। राष्ट्रवाद का क्या मतलब होता है? देशभक्ति की भावना। तो यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, इसका मतलब है इस चैप्टर में हम ये देखने वाले हैं कि जब यूरोप के लोगों में देशभक्ति की भावना का उदय हुआ, यानी जब देशभक्ति की भावना जागी तो क्या हुआ, उसके बारे में इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। जैसे कि आपको पता है 1947 में जब इंडिया के लोगों में देशभक्ति की भावना जागी तो हमने क्या किया, यहाँ से ब्रिटिश को नौ दो ग्यारह कर दिया, यानी ब्रिटिशर को भगा दिया। क्यों? क्योंकि हमारे में देशभक्ति की भावना जागी, हमको लगा यार हम, हमारा अधिकार है, फ्री होने का अधिकार है, ब्रिटिशर के हम गुलाम नहीं रहने चाहिए। वैसे ही मैं आपको बता दूं, यूरोप में भी है ना, पहले के टाइम में राजा रानी वाला सिस्टम था, है ना। तो वहाँ पर राजा रानी के सिस्टम को देखकर राजा बहुत बुरे थे उस टाइम, ठीक है। तो वहाँ पर है ना लोगों के अंदर देशभक्ति की भावना जागी, राष्ट्रवाद जागा, और उनको ऐसा लगा कि यार ये राजा खराब है, राजा नहीं होना चाहिए। और राजा की एक सबसे बड़ी दिक्कत भी थी कि राजा जिस एरिया पे कब्जा करके रखता था ना, वहाँ पर अलग-अलग भाषा बोलने वाले लोग थे, अलग-अलग धर्म के, अलग-अलग कल्चर के लोग थे, ठीक है। बट जो जिन लोगों में राष्ट्रवाद जागा ना, जो लोग राष्ट्रवादी थे, वो कहते हैं ये नहीं होना चाहिए, एक ही लैंग्वेज होनी चाहिए देश में, ठीक है, और एक ही कल्चर होना चाहिए या कोई कॉमन चीज़ होनी चाहिए, ठीक है जी, समझ आया। बेसिकली जो राष्ट्रवादी लोग कह, लोग होते थे ना, वो ये कहते थे कि अगर कोई फ्रांस पर रूल कर रहा है ना, तो पूरे फ्रांस में सिर्फ फ्रेंच लैंग्वेज बोली जानी चाहिए, ठीक है। जो लोग देशभक्त थे वो ये कहते थे, ठीक है जी। चलो, तो बेसिकली इस चैप्टर में हम ये देखेंगे कि जब यूरोप के लोगों में देशभक्ति की भावना जागी तो क्या हुआ। अंदाज़ा आपको मिल चुका है कि जब लोगों में, यूरोप के लोगों में देशभक्ति की भावना जागी तो उन्होंने राजा के खिलाफ लड़ाई लड़ी होगी, उसी के बारे में पूरा का पूरा चैप्टर है, ठीक है जी। चलो, अब बेसिकली इस चैप्टर की शुरुआत करने से पहले ना, आपके बुक के अंदर बिल्कुल स्टार्टिंग के चैप्टर पर ये पिक्चर दे रखी है और इसके बारे में जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन भी आते हैं, एक एक मार्क्स के आ सकते हैं, एमसीक्यू वगैरह आ सकते हैं, और मैं नहीं चाहता कि एक मार्क्स का भी क्वेश्चन आपका मिस हो जाए, ठीक है। ऑल दो मैं आपका जो यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय है इसके एक मार्क्स के क्वेश्चन के लिए एमसीक्यू की वीडियो बना चुका हूँ, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। चैप्टर करने के बाद वो वीडियो ज़रूर देख लेना और खुद वीडियो को पॉज करके मेरे आंसर देने से पहले खुद वीडियो को पॉज करके आंसर सोचना कि सर ने क्वेश्चन पूछा है, ये चार ऑप्शन दिए, क्या आंसर हो सकता है, ठीक है। तभी बेसिकली आपको पता चलेगा कि हाँ कितना चैप्टर समझ आया कितना नहीं, ठीक है, ओके। तो पहले तो इस पिक्चर के बारे में बता दूं, ये पिक्चर जो थी वो 1848 में 1848 में बनाई गई थी और ये पिक्चर बनाई थी एक आर्टिस्ट ने जिसका नाम था फ्रेडरिक सोरियो, ठीक है। ये ना एक तरह से उनकी कल्पना थी, ये पिक्चर है ना एक तरह से उनका सपना था। अब आप बोलोगे सर सपने का क्या मतलब है, मैं समझाता हूँ। पहले तो पिक्चर के बारे में समझ लो। पिक्चर में आप देखोगे ना चित्र के अंदर अलग अलग उम्र के लोग, अलग अलग सामाजिक वर्गों के लोग, ये छोटा सा लड़का, ये बड़ा, औरतें, आदमी, बहुत अलग अलग वर्ग के लोग जो है वो एक परेड निकाल रहे हैं अपने अपने झंडों के साथ, ठीक है। और वो एक प्रतिमा, एक मूर्ति की तरफ जो है वो जा रहे हैं। ये प्रतिमा क्या है, इस मूर्ति का नाम क्या है, इस मूर्ति का इंग्लिश में नाम है स्टैचू ऑफ लिबर्टी, हिंदी में बोले तो स्वतंत्रता की प्रतिमा। तो यानी ये सारे के सारे लोग जो है ना वो आज़ादी की तरफ जा रहे हैं। तो पता है ये पिक्चर मैंने एक सपना क्यों बोला, क्योंकि 1848 के टाइम में ना कोई आज़ादी नहीं थी, सारे जितने भी देश आप देख रहे हो ना ये सारे राजा रानी के कंट्रोल में थे, तो आज़ादी तो थी ही नहीं। फ्रांस को छोड़कर यूरोप के ज़्यादातर एरिया में तो आज़ादी थी नहीं। तो इसीलिए ही फ्रेडरिक सोरियो के दिमाग में थी ये चीज़ कि देखो लोगों में देशभक्ति की भावना जाग रही है, वो आज़ादी की तरफ जा रहे हैं। बट 1848 के टाइम में तो लोगों को इतना डर लगता था कि राजा के खिलाफ कुछ बोलते ही नहीं थे। बाद में धीरे धीरे लोगों के अंदर राष्ट्रवाद की भावना जागी थी, ठीक है जी। तो समझ आ गया कि <coughs> जो हमारे फ्रेडरिक सोरियो थे ये उनका सपना क्यों दिखाया गया, मतलब ये सिर्फ एक सपना ही क्यों थी 1848 के टाइम में, ओके। तो आप अब दोबारा से इस पिक्चर पे आ जाते हैं। अगर इस पिक्चर की बात करें तो आपको दिखेगा कि यहाँ पर है ना ज़्यादातर जो भी आर्टिस्ट हुआ करते थे ना उस टाइम में, यानी 19वीं शताब्दी में, 19वीं शताब्दी जो है वो 1801 से लेकर 1900 तक रहती है, ठीक है। बच्चों को ये भी कंफ्यूजन रहती है कि 1900 शताब्दी क्या होती है, तो 19वीं शताब्दी जो है वो 1801 से लेकर 190100 तक होती है। तो इन इस टाइम के बीच के जो भी आर्टिस्ट हुआ करते थे ना, जो भी कलाकार हुआ करते थे, वो हमेशा जब भी स्वतंत्रता को दिखाना होता था ना तो एक औरत की तरह, एक महिला की प्रतिमा की तरह ही दिखाते थे। आप अगर देखोगे ना तो एक इस महिला के हाथ में एक क्या है, ज्ञानोदय की मशाल है, मतलब ये दिखाती है कि एक ज्ञान की देवी है। और दूसरी तरफ है ना एक बहुत सारा आप कह सकते हो कि एक घोषणा पत्र है, मतलब बहुत सारे एक तरह से बुक वगैरह है, उस बुक के अंदर लोगों के अधिकार वगैरह लिखे हुए हैं, ठीक है। तो बेसिकली ये दिखाने की कोशिश करी गई है कि जब लोग आज़ादी की तरफ, मतलब जब लोगों में देशभक्ति की भावना जागेगी तो वो किसके पास आज़ादी की तरफ जाएंगे, ये हमारी स्वतंत्रता की प्रतिमा है ना, इनकी तरफ जाएंगे और लोगों को क्या मिलेगा, अधिकार मिलेगा और ज्ञान मिलेगा। ये दिखाने की कोशिश करी गई है, ठीक है।
देखो अगर आप ध्यान से नोटिस करोगे तो इस पिक्चर के नीचे ये गिरे हुए कुछ पड़े हैं। ये क्या है? ये ताज है। ध्यान से देखोगे ताज गिरे हुए पड़े हैं। तो बेसिकली ज़मीन पर निरंकुश संस्थाओं के ध्वस्त अवशेष पड़े हैं। निरंकुश का क्या मतलब होता है? निरंकुश का मतलब बेसिकली एक ऐसी सरकार या शासन जिसकी सत्ता पर कोई अंकुश ना हो। अंकुश यानी जिसकी जिसकी पावर पर कोई रोक टोक ना हो, जो कुछ भी कर सकता हो। अब एक बात बताओ, एक देश के अंदर जहाँ पर राजा रानी हो, कौन ऐसा पर्सन है जो कुछ भी कर सकता है, जिसको कुछ भी करने की आज़ादी है? वो राजा खुद होता है। तो बेसिकली बताया गया जब लोग आज़ादी मांगने पे आएंगे ना तो राजा को अपनी पोस्ट छोड़नी पड़ेगी, मिट्टी में मिल जाएगा राजा। ये बताने की कोशिश करी गई है इसमें, ठीक है जी। I hope ये बात आपको क्लियर हो गई हो। और अगर आप ऊपर की तरफ देखोगे ना तो जीसस क्राइस्ट और बहुत सारे मसीहा वगैरह, संत वगैरह, फरिश्ते वगैरह दिखाई दे रहे हैं, जो कि आपको राष्ट्रों के बीच में भाईचारे के भाईचारे को दिखाते हैं। अब आप बोलोगे सर जीसस क्राइस्ट और ये एंजल वगैरह भाईचारे को कैसे दिखाते हैं? अरे ये सारे के सारे यूरोप के देश क्या है, क्रिश्चियन कंट्री है। क्रिश्चियन कंट्री पता है ना, जीसस क्राइस्ट को मानते हैं। तो यानी कि इस चीज़ को दिखाने की कोशिश करी गई है, ठीक है जी, क्लियर हो गया। अब आ जाते हैं जी दोबारा से नोट्स पे। अब नोट्स पढ़ने की बारी आ गई है। तो चित्र में हमने देखा था 1848 में जो फ्रांसीसी कलाकार थे फ्रेडरिक सोरियो, उन्होंने चार चित्रों की एक श्रृंखला बनाई थी। इसमें उन्होंने सपनों की सपनों का एक संसार रचा था। जो मैंने बताया ना सपना क्यों था, क्योंकि उस समय ये सारे देश जो भी आप देख रहे थे जिनका भी झंडा था वो आज़ाद नहीं थे, राजा रानी के कंट्रोल में थे, सिर्फ फ्रांस को छोड़कर। फ्रांस आपको पता है ना 1789 में ही फ्रांस जो था उन्होंने अपने राजा से आज़ादी ले ली थी। अब उस राजा का नाम आप मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में बताना, ठीक है। चलो, तो एक सपनों का संसार रचा था और उसका नाम दिया था उन्होंने जनतांत्रिक और सामाजिक गणतंत्रों से मिलकर बना था। यानी जनतांत्रिक यानी बेसिकली उन्होंने बोला था कि ये जो भी देश दिख रहे हैं ना आपको, जो भी लोग जो है ना वो राष्ट्रवादी लोग हैं, और क्या बनाएंगे, एक जनतांत्रिक और सामाजिक गणतंत्र बनाएंगे, यानी एक ऐसा देश बनाएंगे जो आज़ाद होगा। ये दिखाया गया है इसमें। चित्र में आप देखोगे सभी उम्र के सामाजिक वर्गों के लोग, स्त्री पुरुष जो है एक कत-, लंबी कतार में स्वतंत्रता की प्रतिमा की वंदना करते हुए जा रहे हैं, यानी स्वतंत्रता की प्रतिमा यानी जिसको इंग्लिश में बोले स्टैचू ऑफ लिबर्टी की तरफ जा रहे हैं। और साथ ही में फ्रांसीसी क्रांति, मैं आपको बता दूं फ्रांसीसी क्रांति के दौरान जो भी कलाकार होते थे ना वो बेसिकली महिला को स्वतंत्रता की तरह दिखाते थे। जब भी उनको स्वतंत्रता दिखाना होता था वो महिला को तर-, दिखाते थे। जैसे कि इस पिक्चर में भी आप देखो स्वतंत्रता को महिला की तरह दिखाया गया कि लोग स्वतंत्रता की तरफ जा रहे हैं, यानी महिला की तरफ जा रहे हैं जो कि स्वतंत्रता का प्रतीक है। महिला के एक हाथ में ज्ञानोदय की मशाल थी, दूसरे हाथ में जो थे मनुष्य के अधिकारों का घोषणा पत्र था। मैं टाइम लेके समझाऊंगा चैप्टर, बट ऐसे समझाऊंगा कि बिल्कुल भूल ही ना पाओ आप, जिंदगी भर याद रहने वाला। आगे सुनो कि ज़मीन पर आपको पता है निरंकुश संस्थाओं के ध्वस्त अवशेष बिखरे हुए थे। निरंकुश क्या, यानी राजा रानी के जो है ताज वगैरह गिरे पड़े थे। और निरंकुश का क्या मतलब होता है, ऐसी शा-, ऐसी सरकार या शासन जहां सत्ता पर कोई अंकुश ना हो, यानी राजा रानी वाला रूल जो है, जब लोग आज़ादी मांगने पे आएंगे तो राजा रानी को अपनी पोस्ट छोड़नी पड़ेगी, यह दिखा रहा है। और सबसे मजे की बात, ये चित्र जो है एक कल्पनादर्श था बस, यूटोपिया, यानी एक्चुअल में ये एक ऐसा समाज की कल्पना कर रहा था जो इतना आदर्श है कि उसका साकार होना लगभग असंभव हो।
तो मैंने इसलिए बताया कि ये जो पिक्चर है ना, ये सिर्फ हमारे फ्रेडरिक सॉरो का सपना थी। उस समय ना सब लोगों को लग रहा था कि यार ये कैसी पेंटिंग बना दी, देश तो आज़ाद हो ही नहीं सकते, क्योंकि लोगों में तो उस समय देशभक्ति की भावना नहीं थी, वो तो राजा से बहुत ज़्यादा डरते थे। तो इसीलिए ये पिक्चर जो है ना वो सिर्फ लोग मान रहे थे ये तो इसने ऐसी बना दी, ये तो इतनी मतलब ऐसा सोच कर बनाई है, तो बहुत ही पेंटिंग में कुछ इम्पॉसिबल दिखा दिया है। तो लोगों को लग रहा था कभी भी ऐसा नहीं होने वाला, लोगों में देशभक्ति की भावना नहीं जागेगी और वो राजा से छुटकारा नहीं ले पाएंगे, इसलिए ही इस चीज़ को उन्होंने कल्पनादर्श बोला था। ठीक है जी। तो कल्पनादर्श का मतलब क्या होता है, इंग्लिश में यूटोपिया बोलते हैं, एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है यूटोपिया का क्या मतलब होता है। ए, एक ऐसा समाज, एक ऐसे समाज की कल्पना जो इतना आदर्श है कि उसका साकार होना लगभग असंभव हो। ठीक है, ऊपर की तरफ मैंने आपको दिखा दिया ईसा मसीह और सत व-, संत वगैरह और फरिश्ते वगैरह दिखाई दे रहे हैं, और जो है इस दृश्य पे नज़रें टिकाए हुए हैं जो कि राष्ट्रों के बीच में भाईचारे का प्रतीक है। ठीक है जी, ओके। अब 19वीं सदी के दौरान राष्ट्रवाद एक ऐसी ताकत बनकर उभरा जिसने यूरोप के राजनीतिक और मानसिक जगत पर भारी परिवर्तन ला दिए। कैसा परिवर्तन ला दिया, यानी ये लिखा हुआ है ना उन्नीसवीं शता, उन्नीसवीं सदी, उन्नीसवीं सदी यानी 1801 से लेकर 1900 के टाइम में लोगों के अंदर राष्ट्रवाद जागने लगा। और जब लोगों के अंदर राष्ट्रवाद जागने लगा तो यूरोप में राजनीतिक परिवर्तन और मानसिक जगत में भी भारी परिवर्तन आने लगे। कैसा परिवर्तन? परिवर्तन बेसिकली वहाँ पर जो बहुराष्ट्रीय वंशीय साम्राज्य होते थे ना, जो राजा रानी वाला रूल होता था, वो बेसिकली ख़त्म हो गया और वहाँ पर राष्ट्र राज्य बनने लगे। सर राष्ट्र राज्य बचने लगे, इसका क्या मतलब है? तो राजा रानी खत्म होने लगे और राष्ट्र राज्य बचने लगा, राष्ट्र राज्य बनने लगा। तो बेसिकली राष्ट्र राज्य होता क्या है, बड़ा सिंपल है। बेसिकली राष्ट्र राज्य उस देश को बोलते हैं जहां पर सारे के सारे लोग है ना किसी कारकों से जुड़े हुए होते हैं। मैं समझाता हूँ। सेवनटीन एटी नाइन के बाद आपको पता है ना कि फ्रांस के अंदर जब किंग को हटा दिया गया था तो फ्रांस में मैं आपको बता दूं जो फ्रेंच लैंग्वेज है ना उसको राष्ट्रभाषा बना दिया गया। तो यानी पूरे पूरे के पूरे हमारे फ्रांस में क्या बोली जाएगी, फ्रेंच बोली जाएगी। तो यानी वो जुड़े हुए हैं, किससे जुड़े हुए हैं, भाषा से जुड़े हुए हैं। तो यानी फ्रांस जो था वो 1789 के बाद क्या बन गया, वो एक राष्ट्र राज्य बन गया। राष्ट्र राज्य बेसिकली वो देश होता है जहाँ पर लोग किसी ना किसी तरीके से एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं, चाहे वो सेम लैंग्वेज हो, समान भाषा हो, समान इतिहास हो, समान संस्कृति हो या समान इच्छा हो, यानी सोचने समझने की जो इच्छा हो, तो वो हमारा राष्ट्र राज्य कहलाएगा। अब है ना आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछूंगा और उसका जवाब भी अभी दे दूंगा मैं आपको, ठीक है। आप मेरे को बताना है क्या भारत एक राष्ट्र राज्य है या नहीं है, ठीक है। वीडियो पॉज करके आप नीचे मेरे को आंसर बता सकते हो येस या नो में, don't worry, explain नहीं करना, ठीक है। अब मैं बता देता हूँ आंसर, अगर आपको पता है तो पॉज करके बताना। भारत एक राष्ट्र राज्य है। अब कुछ बच्चे बोलेंगे सर बात ऐसी है कि ये तो गलत बात है, क्यों आपने बताया था कि राष्ट्र राज्य में समान भाषा होती है, बट भारत में तो सर देखो इतनी सारी भाषा है, दस किलोमीटर बाद तो लैंग्वेज ही चेंज हो जाती है, ऐसा लगता है जी अलग ही जगह पर आ गए।
बिल्कुल सही बात है, बट हमारा इतिहास तो कॉमन है ना, हमारी संस्कृति, चलो संस्कृति भी आप बोल सकते हो अलग अलग संस्कृति है सर, बट हमारी इच्छा तो 1947 में हर बंदा चाहता था कि अंग्रेजों से आज़ादी मिल जाए, तो यानी हमारी इच्छा भी समान थी, कुछ ना कुछ समान होना चाहिए, ठीक है। तो हमारा इतिहास कॉमन है, हमारे पूर्वज तो सेम थे, है ना। तो बेसिकली इसलिए भारत एक राष्ट्र राज्य है। हमारे भारत के अंदर समान भाषा नहीं है, बट समान इतिहास है हमारा, हमारी समान इच्छा है, एक तरह से हमारी संस्कृति भी समान है। आप देखोगे ना हमारा कल्चर भी समान है। मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। इंडिया में अगर आप, चलो सबसे मेन जो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन में अगर हिंदू है, अगर हिंदू को हटा दो तो आप देखोगे भारत के अंदर जो बाकी रिलीजन है, जैसे अपना क्रिश्चियनिटी हो गया, अपना इस्लाम हो गया, है ना, और भी जो भी अलग अलग रिलीजन है तो दूसरे देशों में भी पाए जाते हैं, उनमें और भारत के मुसलमानों में, पूरी दुनिया के मुसलमानों में, भारत के जो आप कह सकते हो क्रिश्चियन में, पूरी दुनिया के क्रिश्चियन में, भारत के बुद्धिस्ट और पूरी दुनिया के बुद्धिस्ट, अंतर मिलेगा आपको। तो यानी उनकी संस्कृति भारत की संस्कृति जैसी है, यानी यहाँ के मुसलमानों की जो संस्कृति है वो भारतीय संस्कृति है, है ना, यहाँ के जो क्रिश्चियन है भारतीय क्रिश्चियन है। तो बेसिकली मैं यही बताना चाह रहा हूँ कि भारत एक राष्ट्र राज्य है क्योंकि यहाँ पर हमारी संस्कृति समान है, हमारा इतिहास समान है, ठीक है। येस और नो, क्लियर हो गया? नहीं क्लियर हो गया ना? I hope ये बात आपको क्लियर हो गई हो। चलो अब बेसिकली एक रैंडम डेफिनेशन दे रखी है, एक मार्क्स में आ सकते हैं कि जनमत संग्रह क्या होता है। बेसिकली एक प्रत्यक्ष मतदान जिसके जरिए एक क्षेत्र के सभी लोगों से किसी प्रस्ताव को स्वीकार या अस्वीकार करने के लिए बोला जाए। सिंपल भाषा में बताऊँ ना, मान लो आपकी टीचर आपके सामने आती है सुबह सुबह और बोलती है कि बच्चे ये बताओ कि आज टेस्ट रखना है या नहीं रखना। कुछ बच्चे बोलते हैं जी रखना है, सब बच्चों से पूछती है टीचर, तो कुछ बच्चे बोलते हैं मैम रख लो, कुछ बच्चे बोलते हैं नहीं रखो, ठीक है। तो अगर ज़्यादा बच्चे बोलते हैं कि मत रखो तो नहीं रखा जाता, इसी को कहते हैं जनमत संग्रह। जब बेसिकली जब किसी भी टॉपिक से, किसी भी टॉपिक के बारे में डायरेक्टली लोगों से पूछा जाता है, ठीक है, कि जी प्रस्ताव स्वीकार होना चाहिए या अस्वीकार होना चाहिए, उसको कहते हैं हम जनमत संग्रह। अब कुछ बच्चे बोलेंगे सर डायरेक्ट वोटिंग बोल दो ना। अरे वोटिंग अलग बात होती है यार। देखो वोटिंग में आप बंदे को चुनते हो, यहाँ पर बंदे को चुनने की बात नहीं आ रही है। आप जब वोट देने जाते हो आप M L A, M P, M C D के मेयर वगैरह को चुनते हो, यहाँ पर वो बात नहीं है। आप किसी टॉपिक के बारे में बात कर रहे हो, जैसे मान लो आपके इलाके के अंदर रोड दोबारा बननी चाहिए या नहीं बननी चाहिए, इसको आप, और फिर आप सबसे आपके इलाके के सभी लोगों से वोटिंग करवाई जाती है, इसको आप कह सकते हो जनमत संग्रह। यस और नो, क्लियर हो गया ना? I hope ये बात आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गई हो। चलो जी अब थोड़ा सा और आगे आते हैं। आ, ओके ठीक है, ये बेसिकली पेज मैंने थोड़ा ऊपर नीचे लगा दिया, डोंट वरी. मैं आपको बता दूं ये जो चैप्टर है इसके नोट्स मैं डायरेक्टली अपनी वेबसाइट पे दे चुका हूं। आप सीधा जाओगे ना, मैं आपको बता दूं गूगल पे जाके आप सीधा लिखोगे ना main point study, तो आपके सामने हमारी वेबसाइट आ जाएगी। वेबसाइट पे जाओगे, क्लास टेंथ पे क्लिक करोगे, नीचे आओगे, यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय पे क्लिक करोगे, यहाँ पर क्लिक करोगे, ठीक है, तो आपको नोट्स डायरेक्टली मिल जाएंगे, ठीक है। देखो नोट्स ओपन हो गए, कोई दिक्कत नहीं आई, नीचे की तरफ पूरे पूरे नोट्स दे रखे हैं। राइटिंग, ये मैंने नए नोट्स अभी जो है नए नोट्स इसलिए समझा रहा हूँ, कुछ बच्चे कह रहे हैं सर आपकी राइटिंग बड़ी महंगी राइटिंग थी <laughs> तो इसलिए मेरे को नए नोट्स बनाने पड़ रहे हैं, बट ये वाले नोट्स भी सेम ही, आप देखोगे ना सेम ही चीज़ लिखी हुई है। अगर नोट्स समझ आ रहे हो तो आप वो वाले नोट्स डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर मैंने ना, आप ध्यान से देखोगे ना, मैं इसको बैक करता हूँ और बैक करके दिखाता हूँ कि यहाँ पर मैंने MCQ भी डाले हैं। MCQ पे क्लिक करोगे तो इस चैप्टर के MCQ वगैरह भी आपके सामने आ जाएंगे। खुद क्वेश्चन का आंसर करना और नीचे मैंने आंसर लिखे हुए होंगे, ठीक है, नीचे मैंने आंसर भी लिखे हुए हैं, ओके। वैसे तो देखो ये जो वेबसाइट है, ये जो नोट्स है एकदम फ्री है, MCQ भी एकदम फ्री है। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग पेड कोर्सेज भी निकालते हैं, बट एकदम फ्री है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि बच, हर बच्चे की हेल्प हो, ठीक है, क्योंकि क्या पता बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हो जो पे नहीं कर सकते, बिल्कुल ही पे नहीं कर सकते, तो मैं नहीं चाहता कि उनको ऐसा लगे कि सर हमारे लिए नहीं कर रहे आप, तो इसलिए मैंने नोट्स एकदम फ्री रखे हैं, ठीक है। कोई भी बच्चा आके डाउनलोड कर सकता है। यहाँ पर इंग्लिश मीडियम के नोट्स भी, अगर आपका कोई फ्रेंड हो जो इंग्लिश मीडियम है तो उनसे बोल दो कि फ्री है, डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। बट देखो जैसे मैंने बोला फ्री है, बट अभी तो देखो मेरे लिए वेबसाइट की कॉस्ट मैनेज करना ईजी हो रहा है, बट एक टाइम पे इसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, तब शायद मेरे लिए मैनेजेबल ना हो। तो अगर कोई स्टूडेंट है जो ठीक है, फाइनेंशियल कंडीशन फैमिली की ठीक है और सपोर्ट करना चाहे तो वो कॉन्ट्रीब्यूटर्स के बटन पे आके सपोर्ट कर सकता है, ठीक है जी। यहाँ पर आपको पेटीएम वगैरह का ऑप्शन मिल जाएगा, स्कैन करके आप सपोर्ट कर सकते हो। देखो सपोर्ट कितना बड़ा है, कितना छोटा है, कितनी अमाउंट छोटी है बड़ी है, वो मैटर नहीं करती, आपका सपोर्ट मैटर करता है। आपका सपोर्ट है ना, मतलब आप देखो जब चाहे छोटा सा भी सपोर्ट हो ना, मेरे को ऐसा लगता है जब बच्चा इतना कर रहा है मेरे लिए तो मेरे को क्यों मतलब नहीं करना चाहिए। मैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश करूँगा, अपनी थाउजेंड परसेंट देने की कोशिश करूँगा, यही रहता है मेरे दिमाग में, ठीक है। और देखो सबसे बड़ा सपोर्ट है ना मेरे लिए यही है कि आप अच्छे मार्क्स लेकर आओ, ठीक है। अगर आप सौ में से सौ मार्क्स लेकर आते हो, और ये बड़ी बात नहीं है, मैं आपको दिखा दूंगा, पिछले साल मैंने सैम्पल पेपर का गिव अवे किया था और मज़े की बात है दो सैम्पल पेपर गिव अवे किए थे जिसमें से दोनों के ही हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड आए हैं, ठीक है। तो बड़ी बात नहीं है, बहुत ईजिली स्कोर कर सकते हो। तो जब आप हंड्रेड मार्क्स लेकर आओगे और अपने रिजल्ट की एक फ़ोटो मेरे को भेजोगे और बोलोगे कि सर मेरे हंड्रेड मार्क्स आए हैं और zero point zero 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 one percent जो है आपका भी पार्टिसिपेशन है इसके अंदर, तो आत्मतृप्त आप समझ लो कि बस मेरा काम बन गया है, सबसे ज़्यादा हैप्पीएस्ट मोमेंट होगा मेरे लिए, ठीक है, ओके। और बाकी आप अगर वैसे भी सपोर्ट नहीं भी कर सकते फाइनेंशियली तो कोई दिक्कत नहीं है, आप यहाँ पर आओगे ना, ऐड वगैरह दिख रही है ना, क्लिक करके दस बीस सेकंड रुक जाना, कोई देखने वाला तो है नहीं आपको, तो ईमानदारी से आप चाहो तो ऐड जैसे भी आप आओ ना आओ, जब भी नोट्स डाउनलोड करने ऐड पर क्लिक करके दस बीस सेकंड रुक जाओगे, वो भी अल्टीमेटली सपोर्ट ही होगा, ठीक है जी। और बाकी बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि जी सर हम, क्योंकि फाइनेंशियल कंडीशन बहुत सारे बच्चों की अच्छी नहीं होती, तो वो कहते हैं कि सर हमें अच्छा नहीं लगता पेरेंट्स से बार बार पैसे मांगना, सैम्पल पेपर के लिए पैसे मांगना। तो मैं आपको बता दूं कि हमारा एक दूसरा भी चैनल है main point tech, और ये है ना main point study से ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है। <coughs> रीज़न क्या है, यहाँ पर सिक्सटी वीडियो है सिर्फ, और ये तेज़ी से क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि बेसिकली इस चैनल पे मैं ये बताता हूँ कि स्टूडेंट अर्न कैसे कर सकता है, पैसे कैसे कमा सकता है। अब देखो, आप जॉब तो नहीं कर सकते, तो आप ऑनलाइन कैसे अर्न कर सकते हो, ठीक है। आप लैपटॉप से एनिमेशन वीडियो कैसे बना सकते हो, फ़ोन से एनिमेशन वीडियो कैसे बना सकते हो, आप यूट्यूब पर दूसरे की वीडियो कॉपी करके अर्न कैसे कर सकते हो, आप वेबसाइट कैसे बना सकते हो, वेबसाइट से कितनी अर्निंग होती है, मेरी पहली अर्निंग के बारे में मैंने बताया, और सारी चीज़ें जिससे भी एक स्टूडेंट अर्न कर सकता है उन सब तरीकों के बारे में बताता हूँ, ठीक है। तो जैसे ही आपके एग्जाम खत्म हो जाए सबसे पहले इस चैनल पे आना, सारी वीडियो देख लेना और वीडियो का फ़ायदा उठाना। बहुत सारे बच्चों ने मतलब चैनल बना के हंड्रेड डॉलर भी कंप्लीट किए हैं। बहुत ही खुशी होती है कि हाँ यार कर रहे हैं बच्चे अर्न, ठीक है। ट्राई करना कि ट्वेल्थ में, मतलब ट्वेल्थ से निकलने से पहले पहले, अभी आप टेंथ में हो, कम से कम आप महीने के अगर हंड्रेड डॉलर भी अर्न कर रहे हो ना, बहुत है, बहुत है, ठीक है जी। इससे ना फैमिली में थोड़ा बर्डन जो होता है कम होता है, आप फिर आपको बार बार अपने सैम्पल पेपर के लिए इसके लिए पैसे वगैरह मांगने नहीं पड़ते। और वैसे और भी हमारे चैनल है, ठीक है, जैसे कि मेन भरत कुमार खोरवाल हो गया और ये Main Point Gaming हो गया, ये तो मेरा व्लॉगिंग चैनल है, मन करे तो सब्सक्राइब वगैरह कर लेना, पहले देख लेना, अगर आपको अच्छा लगे तो ठीक है, वरना कोई दिक्कत नहीं यार। और बाकी Main Point Study, इसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, ठीक है जी। और पिछले साल वाले बच्चों ने बहुत सपोर्ट किया और मेरे को पता है आप इससे ज़्यादा सपोर्ट करोगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, ओके। चलो जी, आ जाते हैं दोबारा से अपने चैप्टर पे, ठीक है जी। तो अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। टॉपिक का नाम है जी फ्रांसीसी क्रांति और राष्ट्र का विचार। देखो फ्रांसीसी क्रांति आपने पढ़ा होगा, फ्रांसीसी क्रांति कब हुई थी? 1789 में हुई थी। ये हमने क्लास नाइन के चैप्टर नंबर वन, जिसका नाम ही फ्रांसीसी क्रांति था, उसी के बारे में उसके उसी के अंदर पढ़ा था। तो राष्ट्रवाद की पहली स्पष्ट अभिव्यक्ति 1789 में फ्रांसीसी क्रांति के साथ हुई, यानी सबसे पहले फ्रांस के लोगों ने 1789 में अपने राजा के खिलाफ लड़ाई लड़ी जब उनके अंदर देशभक्ति की भावना जागी। तो सबसे पहले अगर आपसे पूछा जाए कि राष्ट्रवाद की भावना जो थी, सबसे पहली अभिव्यक्ति हमें कहाँ देखने के लिए मिली थी राष्ट्रवाद की, वो थी 1789 में फ्रांस के अंदर देखने के लिए मिली थी। और फ्रांसीसी क्रांति के कारण क्या हुआ, जो सत्ता पहले राजतंत्र के हाथ में थी, राजा के हाथ में थी, राजा का नाम याद है, नीचे कमेंट बॉक्स में बताना। तो वहाँ के राजा की जो पावर थी, राजा के हाथ से पावर वो छिन गई और जो नागरिक है, जो फ्रांसीसी नागरिक है, जो नॉर्मल लोग हैं, उनके पास पावर चली गई। अब वही अपना नेता वगैरह चुनते थे, नेशनल असेंबली वगैरह चुनते थे। अब जो आपको एग्जाम में क्वेश्चन आएगा ना, वो ये आएगा, बहुत ही ज़्यादा important question है, सीधा बता दूँ पाँच नंबर का ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। अच्छा, पहले तो आप नीचे मेरे को कमेंट बॉक्स में दो तीन क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, उसका आंसर बताना। अभी जो मैंने सबसे पहले हमने पिक्चर करी बनाई थी ना, पिक्चर दिखाई थी मैंने आपको, वो पिक्चर कब बनाई गई थी? सेकंड क्वेश्चन, वो पिक्चर किसने बनाई थी? तीसरा आप मेरे को बताना क्वेश्चन कि निरंकुश, निरंकुश शासन का क्या मतलब होता है। ये तीन क्वेश्चन आप मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में बताना, पता भी तो चलता रहना चाहिए कि क्वेश्चन समझ आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं ना। चलो, अब फ्रांसीसी क्रांति के बाद क्या क्या बदलाव आए थे? सबसे पहला बदलाव तो यही आया था कि सत्ता राजतंत्र से लोगों के पास चली गई। पहले जो पावर राजतंत्र यानी हमारे राजा के पास थी, राजा का नाम चलो मैं बता देता हूँ, I hope आपने कमेंट बॉक्स में बता दिया हो, राजा का नाम था लुई सिक्सटीन।
याद आ रहा है? थोड़ा बहुत याद आ रहा होगा। तो जो पहले राज, राजा के पास पावर थी अब वो लो, लोगों के पास चली गई। नेक्स्ट है कि हमारा जो फ्रांस है उसका एक नया झंडा तिरंगा, तिरंगा का क्या कलर था? रेड, वाइट और ब्लू, ये तीन कलर का, ये तीन कलर का झंडा था हमारा फ्रांस का। ये नया झंडा चुना गया। पहले जो था वो वो था हमारा क्या कहते हैं उसको, साम्राज्य का झंडा था, मतलब बेसिकली राजा का अलग झंडा था, पर उसके बाद ये हमारा तीन कलर का तिरंगा जो है फ्रांस के अंदर आ गया। उसके बाद है ना एक ला पात्रिया और नागरिक, जिसको ला पात्रिया का मतलब होता है बेसिकली पितृभूमि और नागरिक यानी ला सिटोयन के विचारों पर बल दिया गया। इसका क्या मतलब है कि बेसिकली अब देखो राष्ट्रवादी लोग थे, तो आज़ादी के बाद जब फ्रांस को अपने राजा से आज़ादी मिल गई तो वहाँ पर है ना जो राष्ट्रवादी लोग थे उन्होंने बोला कि इस ज़मीन को है ना, फ्रांस की ज़मीन को आप अपनी पितृभूमि मान, मानो, फादरलैंड मानो। जैसे हम बोलते हैं ना भारत माता मा, माता की तरह अपने देश को प्यार करो, तो वैसे ही फ्रांस में बेसिकली ला पात्रिया यानी आपके पितृभूमि के आपके आ, आ, आपके पित, पिता की भूमि है, पितृभूमि है, इसकी रिस्पेक्ट करो, किसी के साथ भेदभाव मत करो। और यहाँ पर ला सिटोयन यानी सभी नागरिकों के बारे में भी सोचा गया और यहाँ पर बेसिकली ये बोला गया कि ये आपकी पितृभूमि है। जैसे अब देखो जब हम भारत माता बोलते हैं ना तो एक तरह से अटैचमेंट दिखाई देता है कि हमारा भारत के साथ कितना अटैचमेंट है। तो वैसे ही यहाँ पर फ्रांस में बेसिकली लोगों के अंदर देशभक्ति की भावना और जगाने के लिए बोला गया कि ये हमारी पितृभूमि है और यहाँ पर जो भी नागरिक है ला, ला सिटोयन यानी जो भी नागरिक है उन सबको समान अधिकार दिए जाएंगे। ठीक है, चलो ये दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट हो गया। चौथा था कि वहाँ पर है ना एक स्टेट जनरल हुआ करती थी फ्रांस में, पता नहीं आपको याद आ रहा है नहीं आ रहा, फ्रांसीसी क्रांति में एक स्टेट जनरल भी हुआ करती थी। तो स्टेट जनरल का नाम जो है वो चेंज कर कर नेशनल असेंबली कर दिया गया और नेशनल असेंबली के अंदर है ना बेसिकली जो भी बंदे बैठते थे ना उनका चुनाव करवाया जाने लगा। चुनाव बेसिकली वोट कौन डालता था? सक्रिय नागरिक। तो सक्रिय नागरिक वोट डालकर नेशनल असेंबली के जो भी लोग होते थे उनको चुनते थे। ये भी चीज़ हो गई हमारे फ्रांसीसी क्रांति के बाद ही हुई थी, यही फ्रांसीसी क्रांति के बाद ये चीज़ हुई थी। नेक्स्ट पॉइंट है नई स्तुतियाँ रची गई। नई स्तुतियाँ मतलब राइम्स वगैरह, हाइम्स वगैरह, मतलब एक तरह से आप कह सकते हो कि जैसे ट्यून, नई नई ट्यून बनाई गई देश को लेकर, देश के नाम पर शपथ ली गई, शहीदों का गुणगान किया गया, यानी जिन्होंने भी राजा के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी उनका गुणगान किया गया। और यह सब राष्ट्र के नाम पर हुआ, फ्रांस के नाम पर हुआ कि फ्रांस के नाम पर शपथ ली गई, फ्रांस के नाम पर नई नई ट्यून्स बनाई गई, फ्रांस के शहीदों का गुणगान किया गया। नेक्स्ट पॉइंट है कि एक संविधान भी बनाया गया जिसके अंतर्गत सभी को समान अवसर दिए गए, ये भी बात आ गई। नेक्स्ट पॉइंट है कि एक केंद्रीय प्रशासनिक व्यवस्था लागू की गई जिसने अपने भूभाग में रहने वाले सभी नागरिकों को समान कानून के लिए सब, सब, सभी के लिए समान कानून बनाए। बेसिकली केंद्रीय प्रशासनिक व्यवस्था आ गई हमारे फ्रांस के अंदर, जहाँ पर जितने भी लोग रहते थे ना हमारे फ्रांस के अंदर, उन सभी को समान, उन सभी के लिए समान कानून बनाए गए। ठीक है जी। पहले लुई सिक्सटीन है ना अलग अलग एरिया के लिए अपना अलग अलग सिस्टम बना कर रखता था, बट उसके बाद जब लुई सिक्सटीन हट गया और लोगों के पास पावर आ गई तो उन्होंने क्या किया, हर भूभाग के लिए क्या कर दिया, समान कानून बना दिए गए।
लास्ट है, एक संविधान के अंतर्गत सभी को समान अधिकार दिए गए, मतलब सभी के लिए बिल्कुल इक्वल अधिकार कर दिए कि संविधान में सभी को, ये बेसिकली दो बार लिख देना है पॉइंट, कोई दिक्कत नहीं है, आप ये याद रखो संविधान के अंदर सभी को समान अवसर दिए गए। ठीक है जी, ये क्लियर हो गया आपको। अब ऊपर वाले पेज पे आ जाते हैं, जैसे मैंने बताया था कि मेरे से गलती से जो पेज है वो ऊपर नीचे हो गया था, बट डोंट वरी। तो ये हमारा पहला पेज था, कल्पना दर्श वाला हो गया। ओके, साथ ही में क्या हुआ कि हमारा फ्रांस के अंदर क्या था कि आंतरिक जो आयात निर्यात शुल्क था ना वो भी समाप्त कर दिया गया। आयात निर्यात यानी फ्रांस के एक एरिया से दूसरे एरिया में जाने के लिए हमारा जो वो था ना हमारा लुई सिक्सटीन, वो टैक्स वगैरह लेता था, है ना, शुल्क वगैरह टैक्स वगैरह लेता था, उसको है ना किंग के हटने के बाद हटा दिया गया तथा नापने की एक समान व्यवस्था लागू की गई। पहले क्या होता था, फ्रांस के एक जगह पर अलग वेट मेजर होता था, दूसरी जगह पर अलग वेट मेजर होता था, नापने का तोलने का, उसको भी ख़त्म करके समान कर दिया कि फ्रांस के हर एरिया में अब एक ही जैसा बाट यूज़ किया जाएगा, तोलने का एक ही सिस्टम होगा। ठीक है, और लास्ट में ये किया गया कि क्षेत्रीय बोलियों को, ये सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है कि क्षेत्र बोलियों को ख़त्म किया गया और फ्रेंच को एक राष्ट्रभाषा बना दिया गया। और जैसे ही फ्रेंच को राष्ट्रभाषा बनाया तो हमारा फ्रांस क्या बन गया, एक राष्ट्र राज्य बन गया। यस और नो? मैंने बताया था ना, राष्ट्र राज्य बेसिकली वो देश होता है जहाँ पर, जहाँ के लोगों में कुछ ना कुछ कॉमन हो, कॉमन लैंग्वेज हो, कॉमन हिस्ट्री हो, कॉमन कल्चर हो, कुछ ना कुछ कॉमन हो। तो हमारे फ्रांस के लोगों में क्या चीज़ कॉमन हो गई, फ्रेंच लैंग्वेज कॉमन हो गई, और उसी टाइम से हमारा जो फ्रांस था वो भी एक राष्ट्र राज्य बन गया। ठीक है जी, ओके। तो जो हमारे फ्रांस के जो क्रांतिकारी थे, यानी जिन्होंने फ्रांस को राजा से आज़ादी दिलाई थी, उन क्रांतिकारियों ने यह घोषणा की कि फ्रांस राष्ट्र का यह भाग्य और लक्ष्य था कि वह यूरोप के शासकों, यूरोप के लोगों आएगा, यूरोप के लोगों को निरंकुश शासकों से मुक्त कराए। बेसिकली जो हमारे फ्रांस के जो क्रांतिकारी थे ना, उन्होंने ये बोला कि है ना, फ्रांस के जो क्रांतिकारी थे उन्होंने ये बोला कि हमारी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, फ्रांस की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि फ्रांस के अंदर जैसे देशभक्ति की भावना जागी लोगों के अंदर और जैसे उन्होंने अपने राजा को हटाया, अब ये फ्रांस की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि यही देशभक्ति की भावना वो जर्मनी के लोगों में, वो इटली के लोगों में, वो ब्रिटेन के लोगों में, वो ग्रीक के लोगों में और अलग-अलग यूरोप के अलग-अलग देशों के लोगों में बेसिकली राष्ट्रवाद की भावना जगाए और उनको भी बताए कि आपका भी अगर किंग खराब है तो उसके खिलाफ लड़ाई लड़ो। ठीक है जी, आई होप ये बात आपको क्लियर हो गई। उसके बाद जैसे कि आपको पता है कि 1789 के अंदर हमारा जो लुई सिक्सटीन था वो हट गया। उसके बाद नेशनल असेंबली के पास पावर आई, 1992, 1792 तक नेशनल असेंबली के पास पावर रही, ये याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बस बता रहा हूँ।
सेवनटीन नाइन्टी टू के बाद जो पावर थी वो जैकोबिन क्लब के पास चली गई 1793 से लेकर 94 तक। उसके बाद डायरेक्टरी रूल आया, डायरेक्टरी के पास पावर चली गई। डायरेक्टरी के अंदर क्या था कि है ना, फ्रांस के अंदर पाँच अलग अलग बड़े बड़े नेता चुने गए और इन्हीं के पास सारी पावर थी, बट इन सब में लड़ाई होती रहती थी, ठीक है। और इसी का फ़ायदा उठाया हमारे किसने, नेपोलियन बोनापार्ट ने। और 1799 के अंदर, यानी ऑलमोस्ट लुई सिक्सटीन के हटने के 10 साल बाद, नेपोलियन ने फ्रांस के अंदर जो बेसिकली डायरेक्टरी के लोगों में लड़ाई चल रही थी उसका फ़ायदा उठाया और वो फ्रांस का अध्यक्ष बन गया। मैंने यहाँ पर शासक क्यों नहीं लिखा? क्योंकि नेपोलियन कोई शासक नहीं बना था, वो कोई राजा नहीं था, वो पता है क्या था, वो एक मिलिट्री शासक था। मिलिट्री यानी वो एक तरह से आप कह सकते हो कि मिलिट्री का रूलर था, ठीक है। तो अपनी सेना का वो सबसे बड़ा वो था, आ, कह सकते हो कर्नल या जो भी आप कह सकते हो हेड था। तो बेसिकली तो फ्रांस के अंदर जो लुई सिक्सटीन के हटने के बाद फिर उसके बाद नेशनल असेंबली आई, फिर जैकोबिन क्लब आया, फिर डायरेक्टरी रूल आया, इनमें लड़ाई होती रहती थी पांच बंदों में आपस में। इसी का फ़ायदा नेपोलियन बोनापार्ट ने उठाया और वो फ्रांस का बन गया अध्यक्ष, यानी लीडर बन गया। उसके बाद क्या होता है कि है ना 1799 में वो लीडर बनता है और है ना कब तक रहता है वो लीडर, वो रहता है जी 1815 तक लीडर। 1815 में एक लड़ाई होती है जिसको हम कहते हैं बैटल ऑफ वाटरलू, हिंदी में बोलते हैं वाटरलू की लड़ाई। और इस लड़ाई में जो हमारा नेपोलियन बोनापार्ट है वो हार जाता है और उससे फ्रांस की गद्दी या पावर जो थी वो छोड़नी पड़ती है, फ्रांस को छोड़ना पड़ता है और फ्रांस पर उसका रूल नहीं रहता, ठीक है जी। अब मैं बताऊंगा कि बेसिकली ये लड़ाई उसकी किसके साथ हुई थी, ये भी है इस चैप्टर मैं बता दूं, ये जो चलो मैं अभी बता देता हूँ। बेसिकली उसकी लड़ाई हुई थी चार कंट्री से जिसका नाम है प्रैब। बोलोगे सर ये कैसा नाम है? देखो प्रूशिया, रशिया, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रेलिया नहीं बोला मैंने, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया और ब्रिटेन, इन चार कंट्रियों ने मिलकर 1815 में एक लड़ाई लड़ी नेपोलियन बोनापार्ट के साथ जिसका नाम था वाटरलू की लड़ाई। और ऑब्वियसली चार चार कंट्री की सेना नेपोलियन की एक सेना से लड़ेगी तो जीत ही जाएगी, और जीत गई, और उसी वजह से नेपोलियन को अपनी पोस्ट छोड़नी पड़ी, ठीक है। बट कहा जाता है नेपोलियन अच्छा किंग था, अपने टाइम के अंदर 1804 के अंदर वो एक नागरिक संहिता लेकर आया था, एक सिविल कोड लेकर आया था जिसमें उन्होंने बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें करी थी। अब क्या अच्छी चीज़ें करी थी उसी के बारे में हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो पहली बात तो ये है कि उसने क्या किया था, जन्म पर आधारित विशेष अधिकार को समाप्त कर दिया गया। उसने बोला कि अगर कोई बंदा, जैसे कि आपको पता है हमारे फ्रांस के अंदर आ, उस टाइम में क्या था कि एक पादरी वर्ग हुआ करता था, है ना, याद आ रहा है ना आपको, एक अभिजात वर्ग हुआ करता था, एक तीसरा भी स्टेट हुआ करता था, तो तीसरे स्टेट के साथ भेदभाव होता था, टैक्स जो है वो सिर्फ तीसरे स्टेट के लोग देते थे, है ना, तीसरे स्टेट के लोगों को जो प्रथम जो हमारे पुजारी हैं, पादरी हैं, उनको टैक्स वगैरह भी देना पड़ता था। तो ये सिस्टम जो है ना वो बेसिकली हमारे नेपोलियन बोनापार्ट ने ख़त्म कर दिया। उसने बोला कि अगर आपका, आप जो है वो पादरी के लड़के हो या आप अभिजात के लड़के हो या आप तीसरे स्टेट के लड़के हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप सभी समान हो, समान टैक्स दो, इक्वल टैक्स दो, इक्वल अधिकार मिलेंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट है, उसने कानून के समक्ष बराबरी और संपत्ति के अधिकार को सुरक्षित बनाया। इसका क्या मतलब है? मैंने क्यों बोला नेपोलियन अच्छा था? क्योंकि नेपोलियन के टाइम से पहले जैसे लुई सिक्सटीन था ना, वो बंदा पता है क्या करता था? वो बोलता था ये वाली ज़मीन हमको अच्छी लग रही है, यहाँ पर जो भी रहते हैं उनको बोलो खाली करे घर और हम रहेंगे यहाँ पर। पर उसके बाद जो नेपोलियन था, नेपोलियन ने बोला नहीं ऐसा नहीं होगा। नेपोलियन ने ये बोला कि सभी लोगों को संपत्ति का अधिकार दिया जाएगा और कोई भी कोई भी बंदा आपको आपकी संपत्ति से नहीं हटा सकता, चाहे वो खुद किंग ही क्यों ना हो या लीडर ही क्यों ना हो। मतलब नेपोलियन खुद दूसरे की ज़मीन जो था वो हड़पता नहीं था, अगर लेता था तो उनको पैसे वगैरह भी देता था, ठीक है जी। नेक्स्ट है कि सामंत जो सामंती व्यवस्था थी उसको ख़त्म कर दिया गया और किसानों को और भूदासों को ज़मींदार शुल्क से मुक्त दिलाई। इसका मतलब क्या है? सा, सामंती व्यवस्था क्या होती है? सामंती व्यवस्था का मतलब होता है जो गरीब किसान होते थे ना, उनको अमीर लोगों के लिए फ्री में काम करना पड़ता था, तो वो सिस्टम ख़त्म कर दिया उसने। और जो किसान है ना, उनको टैक्स वगैरह भी देना पड़ता था ज़मींदारों को, ठीक है, वो भी जागीरदारों को, ज़मींदारों को, वो भी सिस्टम ख़त्म कर दिया हमारे नेपोलियन बोनापार्ट ने। ये भी अच्छी चीज़ करी। साथ में शहरों में भी जो कारीगर वगैरह थे ना, कारीगरों के श्रेणी संघ थे, उनके भी नियंत्रण हटा दिए। इसका मतलब क्या है, पहले क्या होता था, रिस्ट्रिक्शन हुआ करती थी कि कुछ ही जो कारीगर है ना, उन्हीं को परमिशन थी कि आप ही अपना कारोबार चला सकते हो। यानी मान लो जैसे कि कपड़ों का कारोबार जो है वो कुछ ही लोग चला पाते थे, ठीक है, वो श्रेणी संघ डिसाइड करते थे कि कौन कपड़ों का कारोबार चलाएगा या नहीं चलाएगा। नेपोलियन ने कह दिया कोई ऐसा सिस्टम नहीं है, जिसका मन करे कपड़ों का कारोबार करने का वो कपड़ों का करे, जिसका मन नहीं करता वो ना करे, ठीक है। तो ये भी अच्छा काम करा नेपोलियन बोनापार्ट ने, ठीक है जी, ओके। और क्या क्या अच्छा काम करा नेपोलियन बोनापार्ट ने उसने? अच्छा एक और बात बता दूं, बहुत सारे लोगों को लगता है कि नेपोलियन ने सिर्फ जर्मन एरिया पे कब्जा, ओ सॉरी हमारे आ, फ्रांस पे ही कब्जा किया था, बट ऐसा नहीं है। फ्रांस से उसने डच पर भी, डच गणतंत्र पे भी, स्विट्ज़रलैंड और इटली के भी कुछ इलाके और जर्मनी के भी कुछ इलाके पर नेपोलियन ने कब्जा किया था। बेसिकली फ्रांस पे कब्जा करने के बाद उसने अड़ोस पड़ोस के बहुत सारे देशों पर हमला करके उसको जीत लिया था, ठीक है। और उसके बाद जीतने के बाद जब 1804 के अंदर जो कानून लेकर आया था ना, उसमें उसने एक और बात बोली कि जो डच गणतंत्र है, जो स्विट्ज़रलैंड है और जो इटली है और जो जर्मनी है, उसमें जो नेपोलियन ने प्रशासनिक विभाजनों को सरल बनाया। पहले क्या था, डच में अलग सिस्टम चलता था, स्विट्ज़रलैंड में अलग सिस्टम, इटली में और जर्मनी में अलग अलग सिस्टम चलता था, फ्रांस में अलग सिस्टम चलता था। तो नेपोलियन ने जैसे ही इन सबों पर कब्जा किया, नेपोलियन ने सबको, सबका जो भी प्रशासनिक था, रूल करने का सिस्टम था ना, उसको थोड़ा सरल बनाया और एक जैसा बनाया। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि उसने यातायात और संचार व्यवस्था को भी सुधारा, ठीक है जी। तो ये भी एक अच्छी चीज़ करी नेपोलियन ने। बट मैं आपको बता दूं, बहुत सारे लोग जो थे वो नेपोलियन ने अच्छे काम करे जैसे हम देख चुके हैं, बट बहुत सारे लोग जो थे वो नेपोलियन बोनापार्ट से गुस्सा भी रहते थे। क्यों?
तो उसी के बारे में हम देखेंगे कि लेकिन जीते हुए इलाकों में स्थानीय लोगों की फ्रांसीसी शासन के प्रति मिली जुली प्रतिक्रिया थी, यानी कुछ लोग जो थे नेपोलियन से खुश नहीं थे। अब एग्जाम में क्वेश्चन भी आता है कि नेपोलियन शासन की सीमाएं बताओ, या नेपोलियन शासन से कुछ लोग खुश क्यों नहीं थे। क्यों? क्योंकि उसने अपने टाइम में टैक्स बढ़ा दिया था, कर बढ़ा दिया था। दूसरा, उसने सेंसरशिप लगा दी थी। सेंसरशिप का मतलब होता है कि आप कुछ भी नहीं छाप सकते नेपोलियन बोनापार्ट के खिलाफ, इसे कहते हैं सेंसरशिप, तो ये लगा दी थी। लास्ट पॉइंट है कि लोगों को जबरन सेना में भर्ती करता था वो, और यही उसकी सबसे बड़ी दिक्कत थी। मैंने आपको बताया था, मैंने वहाँ पर जब मैंने ऊपर ये लाइन लिखी थी ना कि जो हमारा नेपोलियन है उसने क्या किया था, नेपोलियन ने हमारे आ, वो फ्रांस का अध्यक्ष बन गया था। मैंने यहाँ पर किंग पता है क्यों नहीं लिखा, क्योंकि एक मिलिट्री लीडर था, मिलिट्री का एक वो लीडर था और उसका मेन पर्पस था कि अलग-अलग देशों को वो कब्जे में लेकर आए। तो दूसरे देशों को कब्जे में लाने के लिए उसको क्या चाहिए थी, पावरफुल आर्मी, बड़ी आर्मी, और इसलिए उन्होंने जबरन लोगों को आर्मी के अंदर भरना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से लोग बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए। तो ये कुछ सीमाएं थी फ्रांसीसी, आप कह सकते हो कि हमारे नेपोलियन बोनापार्ट की। ठीक है जी, चलो अब यूरोप में राष्ट्रवाद का निर्माण। अब देखो हम ये तो देख चुके हैं कि फ्रांस के अंदर राष्ट्रवाद के लोगों में देशभक्ति की भावना जागी, उसके बाद हमारे लुई सिक्सटीन को हटाया गया, उसके बाद हमने देखा कि जी क्या क्या बदलाव आए फ्रांस में, फिर फिर हमने देखा कि उथल पुथल फैल गई थी कुछ फ्रांस के अंदर, जिसका फ़ायदा नेपोलियन बोनापार्ट ने उठाया और वो 1799 से 1815 तक रहा और 1804 में वो बहुत सारे कानून लेकर आया फ्रांस के अंदर। ठीक है जी, अब हम देखेंगे कि फ्रांस को छोड़कर जो अलग-अलग इलाके थे फ्रांस के अंदर, वहाँ पर क्या-क्या हुआ। ठीक है, वहाँ पर राष्ट्रवाद की भावना कैसे जागी। तो यूरोप में राष्ट्रवाद का निर्माण, देखो मध्य 18वीं शताब्दी में कोई भी राष्ट्र राज्य नहीं था, मतलब कोई भी ऐसा देश नहीं था जहाँ पर लोगों में कुछ भी कॉमन हो, फ्रांस को छोड़कर। ठीक है जी, फ्रांस को छोड़कर जितने भी देश थे ना यूरोप में, उसमें से कोई भी राष्ट्र राज्य नहीं था। यानी वहाँ के जो, जैसे कि मैं एग्जांपल देता हूँ, जैसे मैं आपको बताता हूँ इटली के बारे में। एक्चुअल में उस टाइम इटली बहुत बड़ा हुआ करता था और इटली के, इटली वाले देश में क्या बोली जाती होगी, आप बोलोगे सर इटालियन। नहीं, इटली में इटालियन नहीं, कुछ लोग हैब्सबर्ग अंपायर के थे, ठीक है, कुछ बर्बन किंग ऑफ स्पेन थे, स्पेनिश बोली जाती थी, कुछ जर्मन भी बोली जाती थी। तो यानी बेसिकली इससे हमें ये पता चलता है कि जितने भी राष्ट्र थे हमारे यूरोप के अंदर, वो राष्ट्र राज्य नहीं थे, वहाँ के लोगों में कुछ भी कॉमन नहीं था। ठीक है, पूर्वी और मध्य यूरोप निरंकुश राजतंत्रों के अधीन था और राजा के अंडर भी था, सबसे बड़ी बात। ठीक है, तो ये भी एक दिक्कत थी। और इन इलाकों में तरह तरह के लोग रहते थे। मैंने एक बात और बताई थी, जैसे चैप्टर स्टार्ट करवाया था तो मैंने आपको बताया था कि राजा की सबसे बड़ी दिक्कत थी कि राजा के इलाके में अलग-अलग भाषा बोलने वाले लोग रहते थे। तो जब अलग-अलग भाषा बोलने वाले लोग रहते थे तो राष्ट्र राज्य तो नहीं होगा, क्योंकि राष्ट्र राज्य हमने देख लिया जहाँ पर सेम लैंग्वेज हो। अभी आप ये समझो सेम लैंग्वेज और भी चीज़ें हैं, सेम कल्चर भी है, सेम हिस्ट्री भी है, सेम इच्छा भी है, बट उसको थोड़ा इग्नोर कर दो। अभी हम सिर्फ कॉमन लैंग्वेज पे फोकस करते हैं, तब तब आपके लिए ईजी रहेगा, नहीं तो आप बहुत कॉम्प्लिकेट हो जाओगे, है ना, प्रॉब्लम आएगी। तो बेसिकली जो हमारा पूर्वी और मध्य यूरोप था ना, यानी पूर्वी, पूर्व वाला और जो मध्य बीच वाला यूरोप था, इनके अंदर राजा रानी वाला सिस्टम था और यहाँ इन इलाकों में तरह तरह के लोग रहते थे। वे अपने आप को कोई सामूहिक पहचान या किसी समान संस्कृति का भागीदार नहीं मानते थे। जैसे इंडिया में आप लोगों से पूछोगे ना, वो बोलोगे हाँ जी हमारी History कॉमन है, हाँ जी हमारा कल्चर कॉमन है, बट वहाँ के लोग बोलते थे नहीं जी हमारा कल्चर इनके कल्चर से अलग है, ऐसे बोलते थे वो, हमारी History इनके History से अलग है, मतलब वो एक दूसरे को समान नहीं मानते थे, एक समूह का हिस्सा नहीं मानते थे। जैसे कि और ये बात भी लिखी हुई है, वह अलग अलग भाषाएं भी बोलते थे और अलग अलग जाति समूह के सदस्य भी थे। उदाहरण दे रखा है, जैसे एक ऑस्ट्रिया हंगरियन एक एक ऑस्ट्रिया हंगरी एक जगह है जहाँ पर एक हैब्सबर्ग साम्राज्य रूल करता था। हैस मतलब हैब्सबर्ग एक राजा का एरिया था, यानी हैब्सबर्ग किंग था, ठीक है। उसके एरिया के अंदर जर्मनी भी बोली जा, जर्मन भाषा भी बोली जाती थी, इतावली भाषा भी बोली जाती थी, फ्रेंच भाषा भी बोली जाती थी। तो इससे क्या पता चलता है कि हमारा जो ऑस्ट्रिया हंगरी था ना, वो एक राष्ट्र राज्य नहीं था। राष्ट्र राज्य का मतलब तो वही होता है ना जहाँ पर एक लैंग्वेज हो, बस एक ही लैंग्वेज हो। तो यहाँ पर देखो इतनी सारी लैंग्वेज बोली जा रही है, तो वो राष्ट्र राज्य नहीं था। तो बेसिकली अब हम यही देखेंगे कि वो राष्ट्र राज्य बना कैसे, ठीक है जी। देखो फर्स्ट पार्ट तो हमारा खत्म हो चुका है, बट पहले मैं अभी आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर बताना। पहला क्वेश्चन वही है कि वो जो पिक्चर थी वो किसने बनाई, सेकंड जो है वो पिक्चर जो है वो कब बनाई गई, तीसरा आप मेरे को बताओ कि वो जो पिक्चर थी उसके अंदर जो ऊपर जो हमें बहुत सारे संत वगैरह दिख रहे थे, गॉड वगैरह दिख रहे थे, वो किस चीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि जो नेपोलियन बोनापार्ट है उसका रूल इंडिया हमारे फ्रांस के अंदर कब स्टार्ट हुआ, और जो हमारा नेपोलियन बोनापार्ट था उसको हराया गया था, उसको कौन से साल में हराया गया था और उस बैटल का नाम क्या था। ये सारे के सारे क्वेश्चन का आंसर आप मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी और समझ आया हो तो एक वीडियो को लाइक करना, ठीक है। अगर आप चाहो तो अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर भी कर सकते हो। बाकी जैसे मैंने बताया कि हमारे डिफरेंट डिफरेंट चैनल हैं, उनको चेक वगैरह भी कर सकते हो। Main point tech, मेरे को पता है बहुत सारे बच्चे सिर्फ main point tech को देखेंगे, ठीक है। देखो main point tech मेरे को पता है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, अर्निंग से रिलेटेड मैंने इस पर बताया, but basically main point gaming और भरत कुमार खोरवाल वाले चैनल को भी आप देख सकते हो। बाकी ये main point study को तो आप सब्सक्राइब कर ही दोगे, ठीक है। अगर अभी तक नहीं किया तो कर देना है, ठीक है, क्योंकि आपका सपोर्ट ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वही मेरे को मोटिवेशन देता है। ये नंबर एक टाइम पे जब हंड्रेड था ना, तो उस हंड्रेड से वन नाइन्टी फाइव के यानी एक lakh ninety five thousand, one lakh ninety five thousand तो तक सिर्फ स्टूडेंट्स मेरे को लेकर आए हैं। और मेरे को पता है कि एक टाइम पे वन मिलियन भी होगा और वो भी स्टूडेंट्स की हेल्प से होगा। तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, ठीक है। और बाकी नोट्स के लिए आप website पर जा सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसे ज्वाइन कर लेना। बहुत सारे चैप्टर की जो पीडीएफ वगैरह है ना, या most important question की पीडीएफ है, देखो पीडीएफ वाले सेक्शन पर आपको मिल जाएगी, तो इसको भी आप ज्वाइन वगैरह कर सकते हो। वहाँ पर बहुत सारे चैप्टर के देखो ये विनिर्माण उद्योग का चैप्टर की वीडियो वगैरह दे रखी है, ऊपर इसके full chapter in one video में दे रखा है है ना। तो अभी मैंने शायद शेयर नहीं करा, वो सारी की सारी वीडियो वहाँ पर शेयर कर दूंगा। तो बेसिकली बहुत सारे चैप्टर की यहाँ पर दस हज़ार बच्चे यहाँ पर पहले से ही ऐड हैं, तो इसे आप ज्वाइन कर लेना, ठीक है जी। ओके, बाकी मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय Bharat, Vande Mataram। Thanks for your support, bye bye.